हेलो फ्रेंड्स, welcome, आप सभी का स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पे। दोस्तों, आज हम बहुत ही आसान टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। बस दो मिनट में आप degree of comparison किस तरीके से करते हैं ये समझ जाओगे। हाँ फ्रेंड्स, आज हम degree of comparison कैसे करते हैं या फिर चेंज द डिग्री किस तरीके से करते हैं वो देखने वाले हैं। For example, I am as smart as you, both we are smart. ठीक है दोस्तों, आप भी स्मार्ट है, मैं भी smart. As I am as smart as you. Friends, जब भी हम किसी सेंटेंस का डिग्री चेंज करते हैं ना, तो अब हमें क्या करना चाहिए, तो हमें उसका लेवल देखना चाहिए। ठीक है दोस्तों, degree of comparison जो है वो तीन लेवल पे हम देखने जा रहे हैं। फर्स्ट जो है that is one to one comparison, one to one comparison, correct. पहला जो लेवल होगा वो होगा वन टू वन कंपैरिजन, मतलब एक आदमी की तुलना एक से होगी या फिर किसी एक चीज की तुलना दूसरे किसी चीज से होंगी। ठीक है, सेकंड जो लेवल है that is one to many comparison, one to many comparison. Here we compare one object with many object. यहां पर क्या होगा, एक ऑब्जेक्ट की कंपैरिजन बहुत सारे ऑब्जेक्ट के साथ होती है। एंड जो थर्ड लेवल है that is many to many comparison. ठीक है फ्रेंड्स, मेनी टू मेनी, बहुत सारे लोगों की या ऑब्जेक्ट की कंपैरिजन बहुत सारे ऑब्जेक्ट के साथ। तो इन तीन लेवल पे हम देखेंगे किस तरीके से डिग्री हम चेंज करते हैं। फ्रेंड्स, डिग्री चेंज करना बहुत ही आसान है। Just we have to remind that which level of the sentence is, दिया गया सेंटेंस किस लेवल का है एंड उस लेवल से हम वो चेंज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हम फर्स्ट देखेंगे one to one comparison. Before going to start degree of comparison और change the degree, few things we must know. कुछ बातें हमें मालूम होना ज़रूरी है फ्रेंड्स, जैसे कि ये जो वर्ड है एज स्मार्ट एज, ठीक है, degree of comparison या फिर इसे कंपैरिजन ऑफ एडजेक्टिव भी कहते हैं दोस्तों, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पे कंपैरिजन ऑफ एडजेक्टिव भी होता है। ये जो वर्ड है, this word is called as according to parts of speech adjectives, ठीक है ना। जैसे हमें पता है जो वर्ड डिस्क्राइब करने के लिए यूज करता है that is called as adjective और डिस्क्राइबिंग वर्ड। तो फ्रेंड्स, जब हम कोई भी सेंटेंस का डिग्री चेंज करते हैं, इधर from, uh, positive degree, comparative degree और सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है, वो हम बाद में देखेंगे, लेवल के हिसाब से देखेंगे। अब जब हम एडजेक्टिव का फॉर्म जब चेंज करते हैं ना, तब हम तीन डिग्री में इसका फॉर्म चेंज करते हैं। जो पहला वाला है फर्स्ट, वो है पॉजिटिव डिग्री, ये नॉर्मल डिग्री कहते हैं, ठीक है दोस्तों, पॉजिटिव डिग्री। सेकंड जो है वो है कंपैरेटिव, सेकंड जो फॉर्म है वो है कंपैरेटिव डिग्री या कंपैरेटिव फॉर्म भी कहते हैं इसे। एंड जो थर्ड वन है that is superlative, superlative degree. Okay friends, जब भी हम किसी सेंटेंस का डिग्री चेंज करते हैं ना, तो what we do, we go undergo some changes, थोड़े से चेंजेस हम करते हैं। एक उसमें से चेंज है कि we change the form of adjective according to the degree. जो भी डिग्री में हम सेंटेंस लिखने वाले हैं वो डिग्री में हम ये जो वर्ड होता है जिसे एडजेक्टिव कहते हैं उसका फॉर्म हम क्या करते हैं, चेंज करते हैं। तो थोड़ी सी कुछ बातें हैं किस तरीके से फॉर्म चेंज होता है देखेंगे दोस्तों। मोस्टली जब हम आ, किसी पॉजिटिव डिग्री का कंपैरेटिव डिग्री में करते हैं ना, तो हम क्या करते हैं कि जो भी वन सिलेबिक है, ठीक है, वन या फिर टू सिलेबिक जो भी वर्ड है, करेक्ट, जो वन और टू सिलेबिक। अभी सिलेबिक क्या होता है दोस्तों, तो कोई अलग बात नहीं है, तो थोड़ा ये ध्यान में रखना है जिसका प्रोनाउंसिएशन एक साउंड में या फिर दो साउंड में हो जाता है, ठीक है, या फिर दूसरे वर्ड्स में हम कह सकते हैं, बहुत ही आसानी वाली ट्रिक है कि जिसका स्पेलिंग जो होता है ना, वर्ड का स्पेलिंग जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे उसके सिलेबिक भी बढ़ते हैं। तो फिर अगर सेंटेंस का प्रोनाउंसिएशन छोटा है, स्पेलिंग छोटा है, तो वो एक तो एक सिलेबिक का होगा या फिर दो सिलेबिक का होगा, ठीक है। अगर वर्ड एक सिलेबिक दो सिलेबिक का है या फिर उसका स्पेलिंग छोटा है, तब हम ये जो एडजेक्टिव है इनका फॉर्म किस तरीके से चेंज करते हैं। देखो पहला वाला जो फॉर्म है वो हमेशा एज एज ये फ्रेज में होता है। ये जो फ्रेज है ना as as, it always indicate positive form. As as जो फ्रेज है ये ऑलवेज कौन सी डिग्री इंडिकेट करता है? पॉजिटिव डिग्री, ठीक है। As as always indicate positive degree. For example as tall as. Now tall का जो स्पेलिंग है ना बहुत छोटा है, ठीक है ना। टॉल का मतलब बड़ा है लेकिन स्पेलिंग छोटा है, ठीक है ना। तो स्पेलिंग अगर छोटा है तो वो वन सिलेबिक हो गया, ठीक है। ऐसे जो वर्ड जो वन और टू सिलेबिक के हैं उनका कंपैरेटिव में करना है ना, तो जस्ट सफिक्स ई आर उसे लगाना है दोस्तों। जैसे कि देखो टॉल एज इट इज है, बस टॉलर को क्या कर देते हैं हम, ई आर लगा देते हैं। ये हो गया एज टॉल एज का comparative form. As tall as taller, जब भी हम कंपैरेटिव फॉर्म यूज करते हैं ना तो don't forget to use than whenever we use comparative form. जब भी हम कंपैरेटिव फॉर्म यूज करते हैं कोई भी एडजेक्टिव का, ठीक है, तो देन लिखना कभी भी नहीं भूलना। फ्रेंड्स देन का स्पेलिंग देख लो, टी एच ए एन। ऑफन क्या हो जाता है कि टी एच ई एन लिख देते हैं, या फिर ऑप्शन में कुछ ऐसा दिया गया हो तो लग-, याद रखना है कि T H E N then नहीं लिखना है, हमें टी एच ए एन देन का यूज करना है, ठीक है। कंपेयर करते हैं हम तो टॉलर देन, ठीक है। एंड जब हम इसका सुपरलेटिव फॉर्म करते हैं तब हम क्या करेंगे कि डेफिनेट आर्टिकल, जैसे कि हमने आर्टिकल्स के टॉपिक में देखा था कि जब भी हम सुपरलेटिव फॉर्म यूज करते हैं किसी भी एडजेक्टिव का तब डेफिनेट आर्टिकल का यूज होता है। द टॉलेस्ट, द टॉलेस्ट, ठीक है फ्रेंड्स। देखो as tall as, taller than, the tallest. Superlative degree में हमने क्या किया कि यहां पर एक सफिक्स ऐड कर दिया ई एस टी। तो फ्रेंड्स जो भी वन एंड टू सिलेबिक के वर्ड्स है जिनका स्पेलिंग छोटा है, ठीक है ना, जिनका स्पेलिंग छोटा है, ऐसे वर्ड्स का एडजेक्टिव्स का comparative and superlative form use करते समय E R than definite article the E S T इस तरीके से हमें चेंज करना होता है। For example one more example लेंगे हम, as the same one smart, as smart as, correct, as smart as, in comparative form it become smarter, स्मार्टर, स्मार्ट का स्पेलिंग एज इट इज है, ठीक है ना, स्पेलिंग में चेंज नहीं हो रहा है, सिर्फ क्या कर दिया उसको E R at the end लगा दिया, सफिक्स ई आर लगा दिया, स्मार्टर देन। जब भी हम ई आर लगाएंगे कंपैरेटिव फॉर्म आएगा, then is very important, then वहां पे होना बहुत ही जरूरी है। जब भी प्रैक्टिस करेंगे तो इसी तरीके से करेंगे, as tall as taller than the tallest, ठीक है। एक दूसरी प्रैक्टिस होती है कि tall, taller, tallest, small, smaller, smallest, ठीक है, या फिर बिग, बिगर, बिगेस्ट। तो जब हम इस तरीके से प्रैक्टिस करते हैं ना, तो जब हम इन्हें इम्प्लीमेंट करते हैं सेंटेंस में, तब हमें ये याद नहीं रहता कि क्या लिखना है, कौन से फॉर्म के साथ कौन सा वर्ड लिखना है। So practice should be correct. जैसे कि कहते हैं हम फ्रेंड्स कि पर, अ, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, ठीक है, practice make man perfect. But अगर इम्परफेक्ट प्रैक्टिस है तो कैसे परफेक्ट बनेंगे, correct. So perfect practice makes man perfect. तो प्रैक्टिस भी परफेक्ट होना चाहिए, जिस तरीके से as tall as taller than the tallest, same as smart as smarter than, यहां पे आएगा सुपरलेटिव में दी स्मार्टेस्ट, दी स्मार्टेस्ट। फ्रेंड्स जो भी चेंजेस है I have written in red, ठीक है ना, जो भी चेंजेस हो रहे हैं वो रेड में लिखे गए हैं। तो बस याद रखना है, कोई भी अगर वर्ड एज एज के फ्रेज में दिया गया है तो अगर वो स्पेलिंग छोटा है या वन और टू सिलेबिक का है तो कंपैरेटिव फॉर्म में ई आर देन, ठीक है, एंड सुपरलेटिव में पहले द लिखना है and at the end E S T suffix add करना है, करेक्ट। चलो अभी सेकेंड लेवल देखते हैं किस तरीका है। जैसे कि हमें ये चेंजेस सेंटेंस में हम जब इंटरचेंज करते हैं ना तो यूज करना होता है। नाउ सेकेंड है, अगर सेंटेंस मोर देन टू सिलेबिक का है, इमेजिन करो कि दिया गया वर्ड जो है वो मोर देन टू सिलेबिक है। अब जैसे कि कोई भी वर्ड के सिलेबिक बढ़ते हैं ना तो उसका स्पेलिंग भी बढ़ेगा, ठीक है। ऐसा तो नहीं होगा कि प्रोनाउंसिएशन में, आ, बहुत लंबा वर्ड है बट राइटिंग में बस दो ही लेटर में हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। जैसे कि कोई भी वर्ड का अगर कोई सिलेबिक यानी कि साउंड बढ़ता है ना तो उसका स्पेलिंग भी बढ़ेगा। तो यहाँ पे क्या होगा फ्रेंड्स कि दो या दो से ज़्यादा, दो भी नहीं दो से ज़्यादा ही जो वर्ड्स हो गए उनका स्पेलिंग भी बड़ा होगा। जैसे कि as powerful as, correct, as powerful as. Friends, जो भी एडजेक्टिव के जो सफिक्स होते हैं ना, जैसे कि एफ यू एल है या फिर आई वी ई है या फिर ओ यू एस है या फिर, अ, I N G है, ठीक है ना, तो ये सफिक्स लगने के बाद एक सिलेबिक ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है, ऑटोमेटिकली वो वर्ड का एक सिलेबिक बढ़ जाता है। तो सिलेबिक बढ़ गया तो वो दो से ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है ना, दो से ज़्यादा हो गया तब कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव में क्या करना होता है दोस्तों, जब अगर जो वर्ड एज एज फ्रेज में दिया गया है उसका स्पेलिंग बड़ा है तो कंपैरेटिव फॉर्म में ई आर नहीं लगाना है, वहां पर हमें वर्ड के पहले मोर ये यूज करना है। कौन सा वर्ड यूज करना है? More, M O R E, correct. जब भी कोई वर्ड का स्पेलिंग बड़ा हो कंपैरेटिव फॉर्म में हम यूज करेंगे more and the same word as it is, more powerful, ठीक है, as powerful as, more powerful. And superlative में क्या करेंगे फ्रेंड्स, द तो आएगा ही पक्का, करेक्ट। अब यहां पे सुपरलेटिव फॉर्म लेना है तब यहां आएगा मोस्ट, ठीक है, यहां पे क्या आएगा most and the same adjective that is powerful, means as powerful as, more powerful, यहां पे then word रह चुका है फ्रेंड्स, ठीक है, correct. As powerful as, more powerful than, the most powerful, correct. जब भी हम किसी वर्ड का जिसका स्पेलिंग बहुत बड़ा है या सिलेबिक दो से ज्यादा है, कंपैरेटिव फॉर्म में हम मोर का यूज करेंगे एंड सुपरलेटिव में हम मोस्ट का यूज करेंगे। ये मोर एंड मोस्ट जो है ना, ये वर्ड के पहले बिफोर the word use करना है। या one more example, as creative as. Now the suffix I V E always indicate adjective form. Friends, कुछ, अ, सफिक्स है जो हमेशा, अ, कोई, अ, पार्ट्स ऑफ स्पीच जो होते हैं ना, तो उन्हें इंडिकेट करते हैं। जैसे कि एफ यू एल जो है वो ऑलवेज इंडिकेट करता है adjective form, T I V E always indicate करता है एडजेक्टिव फॉर्म। क्रिएट, क्रिएट से हम क्रिएटिव बना रहे हैं, पावर से पावरफुल बना रहे हैं, तो क्या हो रहा है, सफिक्स लगा रहे हैं, मतलब एक सिलेबिक वहां पर ऐड हो रहा है, स्पेलिंग भी बढ़ रहा है। तो ये जो स्पेलिंग बड़े-बड़े स्पेलिंग वाले वर्ड है ना, वो यहाँ सेकंड पे आएंगे, यहाँ पे that is more than two syllabic. So comparative form बन जाएगा इसका मोर, ठीक है, स्पेलिंग बड़ा है इसलिए मोर क्रिएटिव More creative than. Always keep in mind, whenever we write sentence of comparative degree, we must use than after adjective form or comparative form of adjective. जब भी हम कंपैरेटिव डिग्री का सेंटेंस लिखते हैं या फिर अगर कोई दिया गया सेंटेंस में Then word आ चुका है then, तो वो सेंटेंस होगा कंपैरेटिव डिग्री का। यहां पर तो मालूम ही पड़ेगा, लेकिन ये वर्ड हमेशा रहेगा, ठीक है ना। हर किसी एडजेक्टिव के साथ कंपैरेटिव में एक वर्ड परमानेंटली है, सच्चा दोस्त की तरह, that is then, वो हमेशा कंपैरेटिव में 100% यूज किए। अब ये जो फॉर्म है सुपरलेटिव में बनेगा द मोस्ट, करेक्ट। मोस्ट जो है वो भी कंपैरेटिव फॉर्म है और कंपैरेटिव फॉर्म के पहले हमेशा, सॉरी सुपरलेटिव फॉर्म के पहले हमेशा द ही आता है, द मोस्ट क्रिएटिव, ठीक है। कोई भी वर्ड ले लो जिसका स्पेलिंग दो से ज्यादा सिलेबिक का है, ठीक है ना, या फिर हम लेंगे वहां पे कि स्प्लेंडिड, एज स्प्लेंडिड एज, तो कंपैरेटिव फॉर्म बनेगा उसका मोर स्प्लेंडिड देन, ठीक है। सुपरलेटिव फॉर्म बनेगा द मोस्ट स्प्लेंडिड, या फिर इंडस्ट्रियस एज इंडस्ट्रियस एज। दोस्तों जब इंडस्ट्रियस का हम, अ, प्रोनाउंसिएशन करते हैं ना, तभी ध्यान में आता है कि बहुत लंबा वर्ड होगा इंडस्ट्रियस, तो सिलेबिक बढ़ जा रहे हैं यहाँ पर। सिलेबिक अगर बढ़ते हैं, स्पेलिंग बड़ा है, तब we use more and most in comparative and superlative respectively, ठीक है। तो जैसे कि as industrious as, more industrious than, the most industrious, ठीक है। तो ये जो, अ, ई आर मोर का जो, अ, यूज का जो तरीका है ना फ्रेंड्स, बहुत आसान होता है। It depends on the syllabic और it depends on spelling. Easily क्या है कहेंगे हम, स्पेलिंग के ऊपर है, ठीक है। बड़ा स्पेलिंग है तो मोर एंड मोस्ट करेंगे, स्पेलिंग छोटा है तो वहां पे ई आर ई एस टी का यूज करेंगे। ये बात अगर क्लियर है, चलो अभी लास्ट इसमें का जो पॉइंट है हम देखने जा रहे हैं कि कोई वर्ड्स जो हमने अभी यहां पर देखे हैं सिलेबिक के हिसाब से, वो इन्हें एक्सेप्शनल है। एक्सेप्शनल इसलिए है कि वो एक सिलेबिक के है या फिर दो सिलेबिक के है, फिर भी ये इस तरीके से उन्हें हम कंपैरेटिव सुपरलेटिव फॉर्म में नहीं यूज कर सकते। फॉर एग्जाम्पल फ्रेंड्स, ये जो अभी हम वर्ड्स लिखने वाले हैं ये एक्सेप्शनल है। ये जो भी फर्स्ट रूल हमने देखा कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव फॉर्म बनाते समय, तो वहाँ पे थोड़ा सा चेंज है ये वर्ड्स। जैसे कि पहला वर्ड है एज गुड एज, ठीक है। अभी ये कुछ वर्ड्स हम यहाँ पे लिखने जा रहे हैं, please keep all these words in mind, ये बहुत ज़रूरी है। बाकी जो वर्ड्स है ना तो ई आर ई एस टी से बन जाते, लेकिन ये वर्ड्स थोड़े अलग हो गए, इसलिए इसको माइंड में रखना है। As good as comparative form में बनेगा बेटर देन। देखो यहाँ पे गुड का और बेटर का स्पेलिंग अलग हो गया है, ई आर है यहाँ पर लेकिन स्पेलिंग बहुत चेंज हो चुका है। बेटर देन सुपरलेटिव फॉर्म बनेगा दी बेस्ट, ठीक है। As good as, better than, the best. Same इसका एक सिनोनिम है, सेम फॉर्म में आएगा, that is as well as. Correct friends, as well as का भी होगा बेटर देन, सुपरलेटिव में बनेगा दी बेस्ट। मीन्स गुड का मतलब तो वेल है, ठीक है ना, ये दोनों क्या है, सिनोनिम है, सिमिलर मीनिंग वाले हैं, इसलिए इनका comparative form and superlative form भी एक ही रहेगा, ठीक है। चलो सेकेंड वर्ड देखते हैं, as bad as. As bad as comparative form है worse than, worse than and superlative form है वर्स्ट, ठीक है, वर्स्ट, सॉरी दी वर्स्ट, हम यहां पे लिखेंगे दी वर्स्ट। डेफिनेट आर्टिकल बहुत जरूरी है सुपरलेटिव फॉर्म के पहले। Okay, now as bad as, worse than, the worst. Same word है as ill as. Correct friends, यहाँ पे I double इल का मतलब सिक या बीमार इस तरीके से नहीं किया गया है। इल मतलब बुरा, यहाँ पे इल मतलब क्या होता है, बुरा, बैड। तो सेम वर्ड है, सिनोनिम है, सिमिलर मीनिंग है, तो उनका comparative form and superlative form भी क्या होगा, सेम ही होगा। जैसे कि as bad as, worse than, the worst, या फिर as ill as, worse than, the worst. Correct. Next word है एज मेनी एज, ठीक है, as many as comparative form बनेगा मोर And we know comparative में एक वर्ड हमेशा ही यूज करना है, देन, ठीक है, as many as, more than. Superlative में भी हमेशा क्या रहेगा, परमानेंटली डेफिनेट आर्टिकल द, ठीक है, द मोस्ट। देखो as many as, more than, the most. When we pronounce that word ना, तो ऑटोमेटिकली ये जो वर्ड्स है रेड इंक से लिखे गए हैं वो उनके साथ में ही आने चाहिए। जैसे कि बेस्ट कहा जाता है ना, तो जनरली ओनली बेस्ट नहीं कहेंगे हम, क्या कहते हैं, द बेस्ट। वर्स कहेंगे ना तो सिर्फ वर्स नहीं आएगा ना बोलते समय ना राइटिंग करते समय, वर्स देन, वर्स देन इसी तरीके से आना चाहिए। सिमिलरली एक दूसरा वर्ड है एज मच एज, ठीक है, मैनी जो है वो काउंटेबल है तो मैनी यूज करते हैं, अनकाउंटेबल है तो हम मच यूज करते हैं। सेम है, दोनों का मीनिंग भी क्या है, सेम है, सिर्फ काउंटेबल के लिए मैनी है, अनकाउंटेबल के लिए मच है। तो उनका कंपैरेटिव फॉर्म भी सेम ही है, as much as, more than, the most, as much as, more than, the most, या फिर as many as, more than, the most. ठीक है, चलो नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, एज लिटिल एज। ठीक है, एज लिटिल एज, लिटिल ये भी एडजेक्टिव फॉर्म है तो इसका कंपैरेटिव फॉर्म बनेगा less than. As little as का कंपैरेटिव फॉर्म बनेगा less than and superlative form बनेगा द लीस्ट। सुपरलेटिव फॉर्म बनेगा लीस्ट, द लीस्ट। ठीक है, चलो ये टेबल को एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ये थोड़ा माइंड में रखना है। बाकी के जो वर्ड है ना, ठीक है, तो वो वर्ड बहुत सारे हैं और उनके लिए एक ही ट्रिक है, एक ही फॉर्मूला है, दैट इज अगर स्पेलिंग छोटा है तो कंपैरेटिव में ई आर देन, सुपरलेटिव में definite article the and E S T. अगर स्पेलिंग बड़ा है तो मोर और देन दी मोस्ट और स्पेलिंग एज इट इज। ये जो तीसरा वाला टेबल हमने यहाँ ड्रॉ किया है, यहाँ पे इनका स्पेलिंग चेंज होता है। जैसे कि एज गुड एज है तो यहाँ बेटर देन आ चुका है, या एज बैड है तो यहाँ वर्स देन दी वर्स्ट आ चुका है, एज मेनी एज या फिर एज मच एज है तो मोर देन या फिर the most. And last one है एज लिटिल एज का बनेगा लेस देन, यहाँ पे बनेगा दी मोस्ट। करेक्ट फ्रेंड्स, तो ये वर्ड्स ऑलवेज आपको ध्यान में रखना है, इनका फॉर्म जब हम चेंज करते हैं तो स्पेलिंग भी चेंज होता है। नाउ ये होने के बाद अभी देखेंगे सेंटेंस का, अ, डिग्री किस तरीके से चेंज होता है। ठीक है, अगर, अ, इसे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है ना। तो चलो अभी नेक्स्ट देखते हैं एक्चुअल में सेंटेंस का डिग्री किस तरीके से हम चेंज करेंगे। सेंटेंस डिग्री चेंज करते समय अब हमें देखना है कि ये जो डिग्री कंपैरिजन बना रहे हैं या हो रहा है, ये कौन से लेवल पे हो रहा है, वन टू वन कंपैरिजन है या फिर वन टू मेनी है या फिर मेनी टू मेनी। तो फ्रेंड्स देखिए, ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट है और ये सेकंड, ये दोनों में हमने क्या किया है, इंटर कंपैरिजन किया है। दोनों का आपस में क्या किया है, इंटर कंपैरिजन किया है। जब हम एक ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन दूसरे ऑब्जेक्ट से करते हैं, सिंगल सिंगल से, या फिर किसी ग्रुप का कंपैरिजन किसी दूसरे ग्रुप के साथ करते हैं, ठीक है, तो वो होगा वन टू वन कंपैरिजन, ठीक है ना, वन टू वन कंपैरिजन। अब वन टू वन कंपैरिजन का सेंटेंस ना जब हम डिग्री चेंज करते हैं तो वो या तो वो पॉजिटिव डिग्री में होगा या फिर कंपैरेटिव डिग्री में होगा। ठीक है, now we write short form, PD indicate positive degree, CD indicate comparative degree. Friends, जो ये सेंटेंस होगा वन टू वन कंपैरिजन, ये सेंटेंस इधर पॉजिटिव डिग्री और कंपैरेटिव डिग्री में ही बनेगा। We cannot frame sentence of one to one comparison into superlative one. ये बात हमेशा माइंड में रखना है। अगर सेंटेंस वन टू वन का है तो वो सेंटेंस सुपरलेटिव में नहीं लिखा जा सकता, बनता भी नहीं है। वो एक तो क्या होगा, पॉजिटिव में होगा या फिर कंपैरेटिव में होगा। ठीक है, चलो अभी पॉजिटिव कंपैरेटिव जब भी हम करते हैं ना किसी भी सेंटेंस, अगर कोई भी, अ, सेंटेंस पॉजिटिव डिग्री से कोई भी डिग्री में चला जाता है तो वो अफर्मेटिव से निगेटिव बनता है या फिर निगेटिव से अफर्मेटिव बनता है। ठीक है, ये बात भी हमेशा माइंड में रखना है कि कोई भी पॉजिटिव डिग्री का सेंटेंस, चाहे वो वन टू वन का हो, चाहे वन टू मेनी का या फिर मेनी टू मेनी का, ठीक है, कोई भी लेवल का हो, पॉजिटिव डिग्री अगर सेंटेंस है तो ऑलवेज कीप इन माइंड कि हमें ये सेंटेंस का फॉर्म बदलना है। फॉर्म बदलना है मतलब अफर्मेटिव का निगेटिव करना होता है, निगेटिव का अफर्मेटिव करना होता है। ठीक है, कब करना होता है, अगर जहां कहीं भी, भी पीडी का सेंटेंस है तो वो दूसरे अगर रेस्ट डिग्री में जाता है या फिर रेस्ट डिग्री का सेंटेंस पॉजिटिव डिग्री में आता है, तब हमें सेंटेंस का फॉर्म बदलना है, affirmative to negative, negative to affirmative. चलो किस तरीके से देखते हैं। I am as smart as you. Friends, ये जो फ्रेज है एज एज, ये हमेशा कौन सा डिग्री इंडिकेट करता है? पॉजिटिव डिग्री, ठीक है, ये हमेशा पॉजिटिव डिग्री इंडिकेट करता है। Now here I and you compared, यहाँ पे हमने इन दोनों को कंपैरिजन किया है। जब हम पीडी सीडी करते हैं या सीडी टू पीडी करते हैं ना, तब ये जो दो जिनकी हमने तुलना की है, जिनका कंपेयर करते हैं ना, उनकी प्लेसेस भी बदलना होती है। यू यहाँ पर है तो ये आएगा स्टार्टिंग में, आई यहाँ पे स्टार्टिंग में है तो इधर आएगा एंड में, ठीक है ना। तो चलो यू के बाद आएगा आर, यहाँ पे टेंस मैच करना है फ्रेंड्स, ये प्रेजेंट है तो यहाँ पे भी प्रेजेंट ही होना चाहिए, ठीक है ना। मोस्टली यहाँ पे हम टू बी का यूज ज़्यादा करते हैं, am, is, are, was, were, इनका यूज ज़्यादा। जो भी डिग्री के सेंटेंस है ना, तो you find that वहाँ पर प्रिंसिपल वर्ब या मेन वर्ब जो होते हैं ना, वो ज़्यादा करके नहीं यूज़ किए जाते। जो भी सेंटेंसेस बनते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होते हैं, टू बी का फॉर्म यूज़ करके होते हैं। You are now as smart as comparative में बनता है smarter than, so you are, अभी ये सेंटेंस है अफर्मेटिव तो ये वाला बनेगा निगेटिव, ठीक है। Now one change, या पहला बदल, पहला चेंज हमने यहाँ पे किया है कि ये सेंटेंस था पॉजिटिव अफर्मेटिव, नेक्स्ट सेंटेंस क्या बना दिया हमने, negative, because positive comparative, comparative positive, या फिर पॉजिटिव डिग्री जहां कर भी आ जाता है ना, फॉर्म बदलना चाहिए। You are not smart as smart as बनेगा smarter than. As per the previous table हमने देखा स्मार्ट का जो स्पेलिंग है वो वन सिलेबिक है, ठीक है ना, एक ही प्रोनाउंसिएशन में हम बनाते हैं स्मार्ट, हाँ, इसलिए ई आर का यूज किया गया है कंपैरेटिव डिग्री में, and this word than always indicate comparative degree, comparative form. Than हमेशा कंपैरेटिव फॉर्म ही इंडिकेट करता है। Now the word is only remaining I, you are not smarter than I, in bracket you can write am, नहीं लिखा तो भी चलेगा, लेकिन इसके साथ जो भी हेल्पिंग वर्ब वर्ब होता है उसके साथ में लिखना बेटर होता है। ठीक है, देखो I am as smart as you, comparative में बनाया हमने you are not smarter than I. ठीक है, एक बात हमने एक बद, एक चेंज हमने किया था कि सेंटेंस अफर्मेटिव था, ठीक है ना, तो उसे हमने क्या कर दिया, निगेटिव बना दिया। ठीक है, अगर पॉजिटिव का सेंटेंस निगेटिव दिया गया हो वन टू वन कंपैरिजन का, वन टू वन कंपैरिजन किस तरीके से होता है, एक ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन दूसरे ऑब्जेक्ट के साथ होता है। ठीक है, जनरली ये जो वन टू वन कंपैरिजन के सेंटेंस है ना, एक की वर्ड आपको की या क्लू या हिंट कहेंगे हम, जो भी वन टू वन कंपैरिजन है इनका सेंटेंस हमेशा सब्जेक्ट से ही स्टार्ट होते हैं। ठीक है, इनका सेंटेंस क्या होता है, सब्जेक्ट से ही स्टार्ट होता है, पॉजिटिव या फिर कंपैरेटिव। वन टू वन हम सुपरलेटिव में नहीं लिख सकते। सेकेंड सेंटेंस देखते हैं, Mohit is as tall as Prakash. ठीक है, now here we have compared Mohit with Prakash, यानी कि एक आदमी की कंपैरिजन दूसरे आदमी के साथ है। ठीक है, तो ये जो सेंटेंसेस होगी ना, ये होगी वन टू वन कंपैरिजन की। Friends, one to one comparison का सेंटेंस हमेशा ही सब्जेक्ट से स्टार्ट होता है, किसी नाउन से स्टार्ट होता है। ठीक है, चलो now we make it into comparative. As as से हमें पता चला the sentence is of positive degree. ठीक है, पॉजिटिव डिग्री का कोई भी सेंटेंस हम रेस्ट डिग्रीज में जब कन्वर्ट करते हैं, चेंज करते हैं ना, तो जो दो ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन किया है उनकी प्लेसेस इंटरचेंज करना है। यानी कि प्रकाश यहाँ पर है तो यह आएगा at the beginning of sentence, means Prakash. ठीक है, match the tense, Prakash is, sentence affirmative है तो नेक्स्ट सेंटेंस बनेगा negative. Friends always keep in mind कि यहाँ पे हम जब पॉजिटिव डिग्री का सेंटेंस कोई भी रेस्ट डिग्रीज में जाते हैं ना, तो सेंटेंस का फॉर्म चेंज होता है from affirmative to negative, vice versa negative to affirmative. So Prakash is not, now tall, इसका स्पेलिंग देखो बहुत छोटा है तो ये वन सिलेबिक ही है, ठीक है ना, टॉल, तो ये कंपैरेटिव फॉर्म में बनेगा टॉलर। ठीक है, टॉलर देन मोहित।
In bracket you can write is. ठीक है, तो ये सेंटेंस बन गया Prakash is not taller than Mohit. ठीक है, चलो एक निगेटिव वाला सेंटेंस लेते हैं, जैसे कि, आ, Pune is not as cool as Nashik, correct. Now here Poona ये एक सिटी है, नासिक ये भी सिटी है। Now we compare Poona with Nashik, यानी कि एक सिटी का कंपैरिजन दूसरे सिटी के साथ किया है। Now here the sentence is negative, ये सेंटेंस निगेटिव हमने लिया है, ठीक है ना। चलो ये सेंटेंस एज एज से पता चला कि this is of positive degree. Now we make it into comparative, only comparative because it is one to one comparison. Friends always ध्यान में रखिए, जो वन टू वन कंपैरिजन के सेंटेंसेस है वो एक तो पीडी में रहेंगे या फिर कंपैरेटिव डिग्री में रहेंगे। We cannot frame such sentences of one to one into superlative degree. हम ये सेंटेंसेस सुपरलेटिव में नहीं बना सकते। चलो नासिक एंड पूना कंपैरिजन है तो दोनों के प्लेसेस इंटरचेंज हो जाएंगे, मीन्स नासिक is correct. अब ये निगेटिव सेंटेंस है तो ये अफर्मेटिव बनेगा, मतलब नॉट नहीं आएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे भी नॉट लिया था, यहाँ पे भी नॉट लिया था, because क्वेश्चन सेंटेंस जो था वो अफर्मेटिव था, ठीक है ना। Now given question sentence is negative, यहाँ पर जो सेंटेंस हमें प्रश्न में पूछा है वो निगेटिव है, तो ये सेंटेंस बनेगा अफर्मेटिव। नासिक इज कूल का कंपैरेटिव फॉर्म बनेगा कूलर, ठीक है, cooler than Pune, in bracket is, ठीक है। Nashik is cooler than Pune. Now ये सेंटेंस निगेटिव था, ये अफर्मेटिव है, ठीक है। फ्रेंड्स ये ऑल सेंटेंसेस अगर देखते हैं आप तो ये सब पॉजिटिव या कंपैरेटिव के है। कंपैरेटिव के हमें पता चल जाता है कि ये देन अगर है तो वो कंपैरेटिव वाला सेंटेंस है, ठीक है ना। हर सेंटेंस में ई आर का ही फॉर्म आता है ऐसा नहीं है, सिलेबिक बढ़ जाता है, स्पेलिंग बड़ा हो जाता है तो ई आर नहीं आएगा, वहाँ पे मोर आएगा, ठीक है। बट ऑल द सेंटेंसेस अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे हर सेंटेंस की शुरुआत सब्जेक्ट से ही हो रही है, ठीक है ना दोस्तों।
अब आप कहेंगे कि sir in English each and every sentence begins with subject. Definitely friends, अब आगे जो सेंटेंस देखने वाले हैं हम one to many comparison and many to many comparison. यहां पर हमें ये सबसे पहले आइडेंटिफाई करना है कि ये जो सेंटेंस दिया गया है which ever so it may be, तो ये कौन से लेवल का है। बाद में हम डिसाइड करेंगे कि इसका चेंज किस तरीके से करना है। Friends always keep in mind, सबसे पहला काम जो है हमें करना है, जो भी सेंटेंस चेंज द डिग्री का या degree of comparison का करना है, तो first while reading the sentence, जब हम सेंटेंस पढ़ेंगे तो ये लेवल आपको आइडेंटिफाई करना है एंड it is easy. देखो अगर सेंटेंस सब्जेक्ट से है, ठीक है ना, सब्जेक्ट से शुरुआत हो रही है तो वो होगा वन टू वन कंपैरिजन का। चलो अभी नेक्स्ट देखते हैं वन टू मेनी कंपैरिजन किस तरीके के सेंटेंसेस हो गए and how to convert change these sentences into rest degrees. Now one to many compare what. देखो फ्रेंड्स यहां पर जो है ना, तो एक ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन जो रेस्ट बचे हुए हैं उनके साथ होने वाला है, ठीक है। एक का कंपैरिजन ज्यादा लोगों के साथ होने वाला है। तो ये जो सेंटेंसेस होते हैं ना, इनका पैटर्न भी बहुत अलग होता है। जैसे कि now I write an example, ठीक है, no other, no other city is as populated as Mumbai. ठीक है दोस्तों, no other city is as populated as Mumbai. Now ये जो वन टू मेनी के कंपैरिजन वाले सेंटेंसेस हो गए ना, तो वो सेंटेंस में अगर सेंटेंस पॉजिटिव का है, ठीक है, एज एज से हमें पता चल गया कि सेंटेंस पॉजिटिव डिग्री का है। यहां पर दोस्तों ये पॉजिटिव डिग्री का सेंटेंस है, लेकिन इसकी शुरुआत जो है एक फ्रेज से हो चुकी है, ठीक है। जैसे पहले हमने देखा कि सेंटेंस की शुरुआत सब्जेक्ट से हो रही है, ठीक है, तो वो वन टू वन कंपैरिजन होगा। बट अगर सेंटेंस फ्रेज से हो रही है, नो अदर फ्रेज से शुरुआत हो रही है पॉजिटिव डिग्री सेंटेंस की, तो वो होगा वन टू मेनी कंपैरिजन, ठीक है, one to many comparison. Friends no other के बाद ये जो वर्ड यहाँ पर हम लिखेंगे या फिर लिखा जाता है, it is always common noun.
I hope you know about the noun and its types. जो भी नाउन है और नाउन के टाइप्स है उसके बारे में आपको अच्छी तरीके से जानकारी है। तो ये जो सिटी वर्ड है ना, ये है कॉमन नाउन। इसे क्या कहेंगे हम? कॉमन नाउन, क्योंकि, अ, हर सिटी को हम सिटी कहेंगे। औरंगाबाद भी सिटी है, नासिक भी सिटी है, मुंबई भी सिटी है। तो सिटी ये वर्ड क्या होगा, हर एक, अ, सिटी को हम एप्लीकेबल करते हैं, यूज करते हैं, इसलिए ये क्या होगा, common noun. Mumbai, this is not common noun, this is proper noun. ये एक प्रॉपर नाउन है, विशेष नाम जिसे कहते हैं हम दोस्तों, ठीक है ना। अब देखो वन टू मेनी का कंपैरिजन का सेंटेंस में ये दो वर्ड्स हो गए वहां पर, मतलब पहला जो ऑब्जेक्ट होगा वो कॉमन नाउन होगा एंड सेकंड जो ऑब्जेक्ट होगा जिसके साथ कंपैरिजन हो रहा है वो होगा fix name, proper name, special name, ठीक है ना। तो देखो city is as populated as Mumbai, no other, ये जो फ्रेज है ना ये always always at the beginning of sentence, ये हमेशा क्या होती है, शुरुआत में ही आती है, ठीक है ना। जब भी कभी आप पॉजिटिव डिग्री का सेंटेंस बना रहे हैं वन टू मेनी का, तो सबसे पहला वर्ड जो लिखना होता है ना वो लिखना होता है नो अदर। पहला वर्ड हमेशा क्या लिखेंगे, positive degree one to many comparison का no other. Keep in mind no other के बाद ये जो कॉमन नाउन आने वाला है ये होगा सिंगुलर फॉर्म में, ये होगा सिंगुलर, ठीक है ना। जैसे कि अभी यहां देखेंगे हम तो अलग वर्ड आने वाला है, इसलिए अभी माइंड में रखना है कि नो अदर के बाद जो वर्ड आएगा वो रहेगा singular. And as we know subject verb agree होना चाहिए। ये अगर सिंगुलर है तो ये हेल्पिंग वर्ब या वर्ब यहाँ पे जो हम यूज करेंगे वो भी सिंगुलर ही होना चाहिए। अगर हम ऐसा लिखते हैं नो अदर सिटी आर, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। सिटी सिंगुलर है, आर प्लूरल फॉर्म में है, ठीक है ना। तो वो अपने बात ध्यान में रखना है कि यहाँ पे जो भी हेल्पिंग वर्ब या वर्ब आएगा वो भी सिंगुलर ही आएगा। Now the sentence is of positive degree. हमें ये पता चल गया है कि सेंटेंस पॉजिटिव डिग्री का है, वन टू मेनी कंपैरिजन का है। तो ऐसे सेंटेंस का जब हम सीडी फॉर्म करते हैं, कंपैरेटिव फॉर्म करते हैं, तो ये दोनों के प्लेसेस एज यूजुअल चेंज हो जाएंगे, ठीक है ना। जब भी कभी हम पॉजिटिव डिग्री का सेंटेंस रेस्ट डिग्रीज में लेके जाते हैं, now it is possible one to many and many to many comparison तीनों में होते हैं, positive degree, comparative degree and superlative degree में भी होते हैं। बट वन टू वन क्या होते हैं, only positive degree and comparative degree. तो यहाँ पे क्या होगा, इन दोनों के प्लेसेस चेंज हो जाएंगे, जैसे कि हमने पहले देखा था। चलो Mumbai at the beginning of sentence आएगा, Mumbai is, ठीक है, no other itself negative sentence है, ठीक है ना। नो से तो कोई भी बोल सकता है, पता चल जाता है कि निगेटिव है, तो रेस्ट जो भी सेंटेंस बनेंगे वो हो गए अफर्मेटिव पॉजिटिव सेंटेंस, ठीक है। मुंबई इज पॉपुलेटेड, फ्रेंड्स यहाँ पे सिलेबिक बढ़ रहे हैं एंड स्पेलिंग भी बढ़ रहा है, ठीक है ना। जनरली जो भी एडजेक्टिव्स ईडी से एंड होते हैं वो हमेशा मोर एंड मोस्ट के साथ ही यूज किए जाते हैं। तो Mumbai is more populated, correct, Mumbai is more populated than, than तो हमेशा रहेगा जब भी हम कंपैरेटिव डिग्री का सेंटेंस लिखते हैं तो जो भी कंपैरेटिव फॉर्म होता है एडजेक्टिव का तो वहां पे देन आना ही चाहिए। नाउ एक फ्रेज फिर लिखेंगे हम, जैसे कि यहाँ पे फ्रेज यूज किया था वन टू मेनी के लिए, यहाँ पे भी फ्रेज आएगा देन एनी अदर, ठीक है। देखो यहाँ पे नो अदर है तो उसके साथ क्या आना चाहिए, एनी अदर या फिर मेनी अदर भी लिख सकते हैं हम, मेनी अदर, ठीक है ना। No other, any other. Mumbai is more populated than any other city, only एक ही वर्ड बचा था, सेंटेंस खत्म, ठीक है। Now what changes we have made, क्या चेंजेस किए हमने, वन टू वन जैसे ही किए, लेकिन यहाँ पे ये जो फ्रेज थी नो अदर, तो ये फ्रेज रिप्लेस करके हमने यूज किया एनी अदर, ठीक है। नाउ ये सेंटेंस अगर हम सुपरलेटिव डिग्री में चेंज करते हैं, ठीक है, वन टू मेनी का सेंटेंस हम तीनों ही डिग्रीज में लिख सकते हैं, positive degree, comparative degree and superlative degree, ठीक है। अभी अगर ये सेंटेंस हम सुपरलेटिव डिग्री में डायरेक्टली चेंज करते हैं, ठीक है, तो सब्जेक्ट और या फिर जिनका कंपैरिजन है उनके प्लेसेस चेंज हो जाएंगे, यानी कि Mumbai at the beginning of sentence आ जाएगा, Mumbai is. Now superlative form है, सुपरलेटिव डिग्री है, वी नो वेरी वेल जब भी हम किसी सुपरलेटिव डिग्री का यूज करते हैं तो वहां पे हमेशा क्या आता है, डेफिनेट आर्टिकल द आता है, ठीक है। इसलिए हमने ये द आर्टिकल यूज किया है, Mumbai is the. Now populated का सुपरलेटिव फॉर्म है मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी, करेक्ट, ठीक है दोस्तों। Now only these changes we have to keep in mind. दोस्तों ये तीन चेंजेस जो है ना, ये हमेशा ध्यान में रखना है। सेकेंड, समटाइम क्या हो जाता है कि नो अदर या फिर एनी अदर या फिर ये जो द है ये रिप्लेस हो जाता है। कोई कोई सेंटेंस में ग्रामेटिकली द होना चाहिए लेकिन नहीं लिखा जाता है, ठीक है ना। एनी अदर की जगह नो अदर आ जाता है, नो अदर के जगह दूसरा कोई फ्रेज आ जाता है, ठीक है ना। तब हमें शायद कंफ्यूजन हो जाएगा कि अब ये कौन सी लेवल का सेंटेंस है। तो दोस्तों याद रखिएगा यहाँ पे ये जो सिंगुलर नाउन है ना, ये जो सिंगुलर, अगर यहाँ पे सिंगुलर नाउन है कंपैरेटिव डिग्री में, सुपरलेटिव डिग्री में एंड कंपैरेटिव डिग्री में, ये सबसे एंड में आएगा कंपैरेटिव फॉर्म के बाद। अगर ये नाउन, ये कॉमन नाउन सिंगुलर में है, ठीक है, अगर ये कॉमन नाउन सिंगुलर फॉर्म में है तो ये कंपैरिजन होगा वन टू मेनी कंपैरिजन, ठीक है। कई कई बार क्या हो जाता है कि ये फ्रेजेस नहीं यूज किए जाते, ठीक है ना, तो कोई डरने वाली बात नहीं है। एक दूसरा अपने पास तरीका है जो 101% सही होगा, कोई भी सेंटेंस रहो, अगर कॉमन नाउन सिंगुलर फॉर्म में है तो वो होगा वन टू मेनी कंपैरिजन, ठीक है। अगर कॉमन नाउन कोई भी डिग्री में, comparative degree, positive degree, superlative degree, common noun अगर सिंगुलर फॉर्म में है, सिंगुलर फॉर्म में है तो ये रहेगा वन टू मेनी कंपैरिजन, ठीक है। तो इस तरीके से हम दिया गया सेंटेंस कौन सी लेवल का है ये डिसाइड करके हम चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। Let's take one more example, और एक एग्जांपल लेते हैं। फ्रेंड्स, ऑलवेज हमें पॉजिटिव डिग्री का ही सेंटेंस पूछा जाएगा ऐसा तो नहीं हो सकता है, ठीक है। कोई भी लेवल, अ, कोई भी डिग्री का सेंटेंस हमें पूछा जा सकता है। तो let's take an example of superlative degree, जैसे कि Ojas is the most intelligent student in class. Friends, ये जो पार्ट ऐड किया है ना, इसे एट्रीब्यूट कहते हैं, ठीक है ना। चलो, Ojas is the most intelligent student in the class and we are instructed to change the degree of this sentence. Mostly क्या हो जाता है कि ओनली चेंज द डिग्री कहा जाता है हमें, ठीक है ना, चेंज द डिग्री। तो हम, अ, ये सेंटेंस के दो दो आंसर बना सकते हैं अगर वन टू मेनी का है।
कभी-कभी हमें एक्सप्लिसिटली कहा जाता है कि चेंज इनटू पॉजिटिव डिग्री या फिर change into comparative degree, then we have to change the given sentence into respective degree. तब हमें जो डिग्री कहा गया है उसी में ही चेंज करना होता है। फ्रेंड्स, अभी ये सुपरलेटिव डिग्री का सेंटेंस है, द मोस्ट इंटेलिजेंट, यहाँ से हमें पता चल गया। चलो कॉमन नाउन देखते हैं कौन सा है, स्टूडेंट है ये कॉमन नाउन, ठीक है। एंड कॉमन नाउन का कंपैरिजन जो वर्ड से किया गया है ओजस, ये है प्रॉपर नाउन, ठीक है। देखो common noun student singular form में है, ये देखना जरूरी है कि कॉमन नाउन का नंबर क्या है, सिंगुलर नंबर है या प्लूरल नंबर है। सिंगुलर नंबर है तो डेफिनेटली ये होगा वन टू मेनी कंपैरिजन का। Let's change this sentence into comparative degree. Friends, it is easy to change CD to SD and SD to CD. थोड़ा आसान होता है कंपैरेटिव डिग्री का सेंटेंस सुपरलेटिव में लेना या फिर सुपरलेटिव का सेंटेंस कंपैरेटिव में, because no need to change the words we have use for comparison. जिनका कंपैरिजन किया गया है वो S D to C D, C D to S D change करने की जरूरत नहीं है। यानी कि ओजस सेम सब्जेक्ट रहेगा, इज, ठीक है, द मोस्ट इंटेलिजेंट था, नाउ कंपैरेटिव में हम क्या यूज करते हैं, more intelligent than, okay, Ojas is more intelligent than, now we use that phrase that is any other, any other के बाद आएगा common noun that is student in the class. ये एट्रीब्यूट है, एट्रीब्यूट है तो ये हमेशा सेंटेंस के एंड में लिखा जाएगा, ठीक है। Ojas is more intelligent than any other student in the class. चलो इस सेंटेंस को हम पॉजिटिव डिग्री में करते हैं। फ्रेंड, जब भी पॉजिटिव डिग्री का सेंटेंस आ जाता है ना, तब हमें सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट या फिर proper noun, common noun, common noun, proper noun, इनका प्लेसेस इंटरचेंज करना होता है। When, whenever we are going to frame sentence of positive degree, जब भी हम पॉजिटिव डिग्री सेंटेंस बनाते हैं। चलो इसका लेवल हमने देख लिया पहले कि स्टूडेंट है, सिंगुलर फॉर्म में है, ठीक है ना, यानी कि ये क्या है, one to many comparison. Friends, जब भी हम वन टू मेनी कंपैरिजन का सेंटेंस पॉजिटिव डिग्री में लिखते हैं ना, तो सबसे पहला word without, uh, referring sentence, sentence ना देखते हुए पहला वर्ड हमेशा क्या लिख देना होता है, नो अदर।
ये वर्ड पॉजिटिव डिग्री की शुरुआत होती है, ठीक है ना। ये वर्ड क्या करता है, one to many positive degree sentence की शुरुआत करा देता है। तो no other always at the beginning of sentence, ठीक है। फ्रेज से स्टार्ट होता है ये सेंटेंस। पहले वाले सेंटेंस, ये जो सेंटेंस थे ये स्टार्ट कहाँ से होते हैं, सब्जेक्ट से स्टार्ट होते थे, ठीक है ना। अब ये जो सेंटेंस है ये नो अदर से स्टार्ट हो रहे। नो अदर के बाद कॉमन नाउन आएगा, that is student. Student singular form में आएगा, ठीक है ना। No other student is as intelligent, ठीक है। ये कहीं तभी हमें ये कॉमन नाउन चेक करना है कौन से फॉर्म में है। अगर ये प्लूरल फॉर्म में है तो वो होगा मेनी टू मेनी। चलो ये सेंटेंस हो गया सीडी का, इसे हम बनाएंगे एसडी में। एसडी सीडी जब करते हैं हम इंटरचेंज, ठीक है, तो तो प्लूरल फॉर्म।